Hello everyone, welcome to my channel Tech Tejendra. पिछले वीडियो में हमने DOCKER, KUBERNETES और OPENSHIFT के बारे में समझा था कि उनके बीच में रिलेशन क्या है, क्या लर्निंग पाथ होना चाहिए। हमने कुछ बेसिक एग्जांपल्स देखे थे, बहुत ही बेसिक एग्जांपल्स देखे थे जिसमें कि हमने एक एनजिनक्स की इमेज लेकर उसको DOCKER में रन किया था। इस इसमें हम थोड़ा सा और डीप डाइव करेंगे और समझेंगे कि, कि डॉकर्स की कौन-कौन सी अलग-अलग बेसिक्स कमांड हैं, DOCKER फाइल क्या होती है, उसका Structure क्या है, उसके Components क्या हैं, और फिर हम अपना एक खुद का एक वेब पेज बनाएँगे top of this Nginx base image और उसको हम रन करा कर देखेंगे। तो आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हमें समझना है कि DOCKER फाइल क्या है, DOCKER फाइल का Structure क्या होता है। तो Docker file is nothing, it's a instructions to the Docker daemon to how to create a image. Okay, तो इसमें हर लाइन एक इंस्ट्रक्शंस होती है। इस लाइंस के बेसिस पे दी ज़्यादा डिफरेंट लेयर्स, इन लेयर्स के बेसिस पे DOCKER आपकी इमेज क्रिएट करता है, फिर वो इमेज किसी कंटेनर में रन होती है। तो DOCKER फाइल के दो पार्ट होते हैं, एक तो instructions for the Docker server and other is the instructions. Okay, so here like the from is the, अब ये हम इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं DOCKER को, DOCKER डेमोन को कि ये आप इमेज लोड कीजिए। अगर हम इस साइड में देखें तो आपको यहाँ पर चीजें क्लियर होंगी। ये एक सिंपल DOCKER फाइल का एग्जांपल है। DOCKER फाइल सिंपल से लेकर काफी कॉम्प्लेक्स भी हो सकती है। तो यहाँ पर हम DOCKER को इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं कि इस इमेज को लेकर आए। इसके अलावा इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं कि ये दो एनवायरनमेंट वेरिएबल अपने <clears throat> जो भी बेस इमेज होगी उसके अंदर सेट करें। रन का मतलब है कि हम उसको बोल रहे हैं कि ये डायरेक्टरी कोई भी हम कमांड दे सकते हैं, जो बेस इमेज होगी उसके अंदर ये एक अलग डायरेक्टरी बना देगा, इस make direct. Okay, so any command we can provide with the run command. Okay, run instructions के साथ। कॉपी इंस्ट्रक्शंस, हम अपनी लोकल डायरेक्टरी यानी अपनी लोकल मशीन से DOCKER के अंदर जो भी बेस इमेज है और उसके अंदर हम ये आई uh, मीन हमारी ऐप डायरेक्टरी को हम DOCKER की इमेज के अंदर कॉपी कर रहे हैं। ओके, इसका ये मतलब है। देन वर्क डायरेक्टरी का मतलब होता है कि इसके बाद यहाँ पर जितनी भी इंस्ट्रक्शंस DOCKER रन करेगा वो इस डायरेक्टरी में रन करेगा। ये एक तरह से होम डायरेक्टरी बन गई, वर्क डायरेक्टरी बन गई। अब इस डायरेक्टरी के अंदर सारी इंस्ट्रक्शंस रन करेगा। ओके, अगेन हमने यहाँ पे रन इंस्ट्रक्शंस दी है और बोला है कि हम एक एक पैकेज इंस्टॉल करें, ठीक है, नोड का एक पैकेज इंस्टॉल करें। देन कमांड, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस है। ये यहाँ से लेकर यहाँ तक तो इमेज बिल्डिंग का पार्ट है और ये कमांड इंस्ट्रक्शन जो है ये इमेज रन का पार्ट है। ओके, तो यहाँ से यहाँ तक हमारी सारी इमेज बन चुकी है, सारे कंपोनेंट इंस्टॉल हो चुके हैं, डायरेक्टरी बन चुकी है, अपनी फाइलें कॉपी हो चुकी हैं। इस कमांड जब हम DOCKER रन कमांड देंगे तब ये एग्जीक्यूट होगा और इस सर्वर को वो नोड सर्वर को रन कर देगा। ओके, तो अब हम कुछ चीजें अब प्रैक्टिकली देखते हैं, इससे आपको ज्यादा बेहतर समझ में आएगा। तो प्रैक्टिकली समझने के लिए सबसे पहले हम जाते हैं अपने लास्ट वीडियो में हमने एनजिनएक्स इमेज को यूज किया था। ये एनजिनएक्स की ऑफिशियल इमेज है। तो इसको समझते हैं कि इसकी DOCKER फाइल कैसे लिखी हुई है। हमने एनजिनएक्स का लेटेस्ट टैग यूज किया था, तो हम लेटेस्ट में जाते हैं और थोड़ा सा इसको समझते हैं आपकी फाउंडेशन मजबूत करने के लिए, आपकी अंडरस्टैंडिंग DOCKER फाइल्स और DOCKER के बारे में मजबूत करने के लिए ये चीज़ें समझना बहुत आवश्यक है। अब आप समझें कि यहाँ से DOCKER फाइल स्टार्ट हुई है। इसमें सबसे पहले फ्रॉम स्टेटमेंट है और ये बेस इमेज यानी एनजिनएक्स इंजन भी एक बेस इमेज यूज कर रहा है और वो Debian base base image use कर रहा है। ओके, इसने कुछ लेबल सेट किए हैं, कुछ एनवायरनमेंट वेरिएबल सेट किए हैं, फिर इसने कुछ कमांड्स रन किए हैं। ओके, इन कमांड कमांड्स में आप समझ सकते हैं काफी चीजें ये इंस्टॉल भी कर रहा है, राइट। एपीके गेट कमांड चला रहा है, काफी कुछ चीजें, बहुत कुछ हैपनिंग हो रही है, काफी कॉम्प्लेक्स फाइल है ये, DOCKER फाइल है। इसके बाद देखें तो ये आ, कुछ चीजें मशीन में से कॉपी कर रहा है, ठीक है, कॉपी कमांड चला रहा है। एंट्री पॉइंट जो कमांड होती है ये एंट्री पॉइंट जो इंस्ट्रक्शंस होती है कमांड सीएमडी इंस्ट्रक्शंस के थ्रू के जैसे ही होती है। एक्सपोज का मतलब होता है कि ये कंटेनर जब रन करेगा तो ये 80 पोर्ट पे रन करेगा। ओके, तो कंटेनर का पोर्ट हो गया 80। ओके, ये इसको मैं अभी थोड़ा सा ओके जब हम अपने एग्जांपल में आएंगे इस चीज को एक्सप्लेन करूंगा, इसको याद रखिएगा, expose 80। Okay, then finally command. Okay, so जब कंटेनर रन करेगा तो ये कमांड रन होगी। ओके, तो ये कुछ बेसिक्स था। अब चलिए हम अपना खुद का एक कंटेनर बनाते हैं, अपनी इमेज बनाते हैं और उसको कंटेनर में रन करेंगे। इसके लिए मैं कोड एडिटर में आता हूं और कोड एडिटर में आने के बाद <clears throat> सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारे सब कुछ बेसिक्स कमांड देखते हैं हम। तो इस बेसिक्स कमांड के लिए मैं टर्मिनल में सबसे पहले चलाता हूँ DOCKER इमेजेस। ओके, सबसे पहले देखते हैं कि क्या-क्या इमेजेस हैं। तो अपनी इमेजेस देखने के लिए अपनी लोकल DOCKER में हम कमांड चलाएंगे DOCKER इमेजेस और ये हमको इमेजेस रिटर्न करेगा DOCKER की। ओके ओके, सो एक बार मैं फिर से चला देता हूँ DOCKER इमेजेस। ओके, सो ये देखिए ये हमारी इमेजेस हैं। ये एनजिनएक्स इमेज हमने पिछले वीडियो में डाली थी, तो ये यहाँ पर एनजिनएक्स इमेज हमारी है। ओके, तो अब हम नेक्स्ट चलते हैं और अपनी खुद की एक DOCKER फाइल लिखते हैं और उस DOCKER फाइल के बेसिस पे हम इमेज बनाएंगे। तो इसके लिए ओके, अगर इससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर हमें अपनी इमेज को डिलीट करना है, जैसे हम DOCKER Commands के बारे में भी बात कर रहे हैं, और सपोज कि मैं अपनी इस इमेज को डिलीट करना चाहता हूं, तो इस इमेज को डिलीट करने के लिए I will give command docker R M I. R M I का मतलब हुआ remove image, okay, and the image I D. Image I D is my web, okay, and tag is V one. तो हम ये देंगे और इसने हमारा इमेज को डिलीट कर दिया। ओके, अब हम दोबारा से अगर अपनी इमेजेस को देखेंगे तो हमारी वेब इमेज जा चुकी है। ओके, अब अपनी एक खुद की इमेज बनाते हैं। इसके लिए हम एडिटर में आते हैं, अपने डायरेक्टरी के अंदर आते हैं। लेट्स पहले हम अपना एक वेब पेज बनाते हैं और उस वेब पेज को हम एनजिनएक्स में चलाएंगे। तो सपोज कि हम अपनी एक वेब एप्लीकेशन बना रहे हैं, तो सबसे पहले इसके लिए हम एक index dot H T M L page लिख लेते हैं और इसके अंदर कुछ कोडिंग कर लेते हैं सिंपल। आ, कुछ ज़्यादा नहीं, कुछ सिंपल सा इसके अंदर हम लिख लेते हैं। Let me give it my first web application, और ये भी दिखा देते हैं कि ये DOCKER के अंदर रन कर रही है, तो एक और एच वन ले लेते हैं हम और लिख देते हैं रनिंग और nginx, nginx running inside Docker. Okay, इसको हम फाइल को सेव कर लेते हैं। तो ये हमारी सिंपल वेब पेज हो गया। अब हमें इमेज बनाने के लिए हमें चाहिए DOCKER फाइल, तो हम एक नई फाइल बनाएंगे। इसका नाम याद रखिएगा, डी कैपिटल होना चाहिए, और ये होता है DOCKER फाइल। ओके, इसमें कोई आपको किसी तरह का एक्सटेंशन नहीं देना है, सिंपल नेम DOCKER फाइल और डी कैपिटल होना चाहिए, इस बात को याद रखें। ये डिफॉल्ट DOCKER फाइल है। अगर आप कुछ नेम वगैरह समथिंग कुछ चेंज करेंगे तो फिर जब भी हम कमांड चलाएंगे तो आपको इसका रेफरेंस देना पड़ेगा अपनी DOCKER फाइल का। ओके, तो हम एक बहुत ही बेसिक DOCKER फाइल बनाएंगे। इसमें हम दो कमांड लिखेंगे। सबसे पहला कमांड होगा फ्रॉम, और हम अपनी इमेज लेकर आएंगे एनजिनएक्स से।
और सपोज टैग लेते हैं हम लेटेस्ट, और दूसरी कमांड हम देते हैं अपनी कॉपी कमांड। तो हमारी ये जो कॉपी कमांड है, हमने अभी जो index dot H T M L file बनाई है, इस index dot H T M L file को हम अपनी इमेज के अंदर कॉपी करेंगे ताकि ये एनजिनएक्स में रन हो। ओके, तो हम कॉपी कर रहे हैं अपनी index dot H T M L file, और कहाँ कॉपी करेंगे हम डिफॉल्ट एनजिनएक्स की लोकेशन पर कॉपी करेंगे, जहाँ से वो default index dot index dot H T M L file को रीड करेगा। तो वो लोकेशन है user share nginx H T M L and our file name. Okay, simple हम ये केवल दो कमांड अपने DOCKER फाइल को देंगे और हम इस फाइल को सेव कर लेते हैं। हमारी फाइल सेव हो चुकी है। अब हम इसको बिल्ड करेंगे। ओके, अपनी वेब एप्लीकेशंस को बिल्ड करेंगे, इमेज बिल्ड करेंगे उसकी। ओके, तो इसके लिए अब हम कमांड देंगे, ध्यान से देखिए, DOCKER बिल्ड हाइफन टी, इसका मतलब है टैग हम दे रहे हैं उसका name and tag. Okay, let's see, मैं इसको नाम देता हूँ माई वेब और इसको टैग दे देता हूँ we one. इसके बाद हम एक डॉट लगाएँगे। डॉट का मतलब हमारी DOCKER फाइल जिस डायरेक्टरी में हम काम कर रहे हैं उसी डायरेक्टरी में है। जैसा मैंने बताया था, अगर DOCKER फाइल का नाम हम ये रखेंगे, सॉरी यहाँ पर नाम थोड़ा सा गलत है, इसको रीनेम कर लेते हैं इस कमांड को एग्जीक्यूट करने से पहले, क्योंकि DOCKER फाइल का नाम गलत मैंने दिया है। तो DOCKER फाइल का नाम it should be O is missing here, तो DOCKER फाइल। ओके, तो now okay, ये कमांड ऑटोमेटिकली DOCKER फाइल को फाइंड कर लेगा और इसको एग्जीक्यूट करेगा। हमने इसको एग्जीक्यूट किया। अब ये देखें ये एग्जीक्यूट हुआ है, क्योंकि इसमें दो लेयर्स थी तो आप देख सकते हैं कि इसने <clears throat> पहली लेयर चलाई, पहली लेयर को एग्जीक्यूट किया है इस जगह पर, और यहाँ पर इसने दूसरी लेयर को एग्जीक्यूट किया है। हर लाइन एक लेयर होती है। हमारी इमेज बन चुकी है। हम चेक करते हैं कि हमारी इमेज परफेक्टली बनी है या नहीं बनी है। तो हम यहाँ चेक कर सकते हैं कि हमारी इमेज बन चुकी है with the tag v one. Okay, अब हम इस इमेज को रन कैसे करें? तो इमेज को रन करने के लिए कमांड है DOCKER रन। इसके बाद लेट्स हम अपनी इमेज को एक नाम दे देते हैं। इसको हम नाम दे देते हैं माई कंटेनर।
ओके, और अब हम इसको बैकग्राउंड में रन करेंगे, इसके लिए हाइफन डी। अब हम इसमें पोर्ट देंगे। पोर्ट एक बाइंडिंग है हमारी लोकल मशीन की और आपके कंटेनर की। हमने देखा था कि जो एनजिनक्स का कंटेनर है वो 80 पोर्ट पर रन कर रहा है। हमने कमांड देखी थी एक्सपोज 80, ओके, यानी कि कंटेनर 80 पर रन कर रहा है। और let's see कि हम अपनी मशीन को 80 80 पोर्ट पर रन करते हैं, अपनी normal Windows, simple Windows machine को। तो यहाँ पर हम ये पोर्ट मैपिंग कर रहे हैं। हमारा 80 80 पोर्ट, हमारी लोकल मशीन का 80 80 पोर्ट कंटेनर के पोर्ट 80 पर मैप हो गया है। जो भी रिक्वेस्ट अब विंडोज 80 80 पर आएगी, मेरी मशीन के 80 80 पर आएगी, वो कंटेनर के 80 पोर्ट पर चली जाएगी। इसके बाद हमारी इमेज का नाम माई वेब और टैग का नाम V one. Okay, let's run it. जब हमने इस कमांड को रन किया, इसने हमें कंटेनर की आईडी रिटर्न की। ये हमारे कंटेनर की आईडी है। हमारा कंटेनर रन कर रहा है। इसको चेक करने के लिए कि हमारा कंटेनर कैसे रन कर रहा है, क्या है, इसके लिए कमांड है DOCKER पीएस। अगर हम यहाँ पे हाइफन ए लगा देंगे तो जो भी स्टॉप्ड कंटेनर हैं, सारे कंटेनर से उनको भी दिखा देगा। तो हम हाइफन ए भी लगा देते हैं। अब ये यहाँ पर हमको दो कंटेनर दिखा रहा है, ये आप देख सकते हैं 28 सेकंड्स एगो ये अप हुआ है। ओके, इसका नाम हमारा माई कंटेनर है, ठीक है, और ये इसका कंटेनर आईडी है। ओके, यहाँ पर आपने देखा होगा, ये देखिए पहले कुछ करेक्टर जो होते हैं वो यहाँ पर कंटेनर आईडी के रूप में आपको यहाँ पर दिखा रहा है। ओके, हमारा कंटेनर परफेक्टली रन कर रहा है। एक बार हम अपनी वेब एप्लीकेशन में इसको रन करके चेक कर लेते हैं। तो हमारी एप्लीकेशन चलेगी एटी एट्टी पोर्ट पर, तो हम एटी एट्टी पोर्ट पर गए और यहाँ पर हमने उसको चलाया, ठीक है। तो ये हमारा कंटेंट जो हमने अपना वेब पेज बनाया था वो परफेक्टली रन कर रहा है। अब कुछ और कमांड देख लेते हैं। अगर ये कंटेनर हमारा रन कर रहा है, अगर इस कंटेनर को हमें स्टॉप करना है तो इसके लिए हमें कमांड देनी पड़ेगी DOCKER पीएस और DOCKER किल, ओके, और your container ID. Okay, either हम ये कंटेनर आईडी दे सकते हैं यहाँ से, या फिर हम ये कंटेनर नेम दे सकते हैं। तो हम यहाँ पर कंटेनर नेम दे देते हैं। कंटेनर नेम जो हमने रखा था वो, वो, वो हाइफन हाइफन एन नेम के साथ वो यहाँ पर हम प्रोवाइड कर सकते हैं। तो हमने कंटेनर नेम दिया, इसने हमें रिटर्न में कंटेनर नेम दिया और बताया कि ये अब कंटेनर बंद हो चुका है। अगर हम अपने पेज को दोबारा से जाकर देखें और इसको रिफ्रेश करें तो अब ये देखिए, अब ये केवल लोड हो रहा है। अब ये पेज पीछे से हमारा सर्वर एनजिनक्स चलना बंद हो चुका है। ओके, लेकिन अभी भी ये कंटेनर स्टॉप्ड है, लेकिन अभी भी ये अवेलेबल है। ओके, ये अगर आप यहाँ देखें तो यहाँ पर ये एग्जिट स्टेट में है। ओके, तो अगर मैं इस केवल DOCKER पीएस कमांड चलाऊँगा, हाइफन ए नहीं दूँगा, तो फिर ये देखिए हमें कोई भी कंटेनर नहीं बता रहा है। लेकिन जब हम हाइफन ए के साथ देंगे तो ये हमें एग्जिट कंटेनर भी बता रहा है। अगर हमें कंटेनर कंप्लीटली रिमूव करना है तो हम कमांड देंगे R M, docker R M and our container I D. तो हमने DOCKER आर एम और our container name हमने दिया, इसको रन कराया, इसने अगेन हमें कंटेनर नेम रिटर्न किया और अब ये कंटेनर पूरी तरह से डिलीट हो चुका है, पूरी तरह से जा चुका है DOCKER में से। देखिए हमारा कंटेनर चला गया। तो ये कुछ <clears throat> basics थे जो हमने अभी समझे DOCKER के बारे में, DOCKER फ़ाइल के बारे में। आप लोग भी इसमें प्रैक्टिस करते रहिए। अगले वीडियो में हम और थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स जाएँगे, एक कॉम्प्लेक्स एप्लीकेशन देखेंगे, दो अलग-अलग कंटेनर बनाएँगे हम और वो दोनों कंटेनर किस तरह आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं ये भी हम देखेंगे। आशा करता हूँ आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। धन्यवाद।